गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से अपने एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे। तो देखिए, अभी जो अपन पढ़ने वाले हैं वो बाल विकास, बाल मनोविज्ञान के अंतर्गत जो एमसीक्यूज हैं, है ना, वो मैं आपको करवाने वाली हूँ। सभी चैप्टर्स को मिला करके आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन लाया गया है और ये पचास क्वेश्चन है। तो देखो, जिन बच्चों ने तैयारी कर लिया है वो अपने आप को टेस्ट कीजिए कि एक्चुअली में आपकी कितनी तैयारी हुई है, और जिन बच्चों ने तैयारी नहीं किया हुआ है तो आप ये पचास प्रश्न अपने साथ, मेरे साथ बोलते जाइए, मतलब ठीक है कि कौन कौन सा क्वेश्चन मैं आपको बता रही हूँ, किस किस टाइप से आपको बताया जा रहा है। इससे होगा ये कि क्वेश्चन जो है जाकर के आपके माइंड में सेट हो जाएगी। क्लियर है? तो दस जून को शिक्षक भर्ती वालों का एग्जाम है। इसके साथ साथ छात्रावास अधीक्षक में भी बाल विकास का टॉपिक एड कर दिया गया है, तो ये आप सभी लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो बिना टाइम वेस्ट किए हमारा आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। चलिए, तो जिन जिन बच्चों ने पढ़ लिया है वो सही से आंसर लगाते जाएंगे, ज्यादा समय नहीं दूंगी, पचास प्रश्न है क्योंकि, ठीक है, इसलिए जितने लोगों को पता है फटाफट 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 आंसर करते जाइएगा, और नहीं पता तो मैं तो बताऊंगी। स्टार्ट करते हैं फिर हमारा आज का क्लास। क्वेश्चन आपके सामने है, क्लियरली विजिबल है, एक बार कमेंट करके मेरे को बता देंगे वीडियो ऑडियो दोनों सही है कि नहीं है। प्रश्न आपके सामने है, प्रश्न बोला जा रहा है, बच्चे के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार <coughs> अधिनियम कितने वर्ष के बच्चों के लिए लागू किया गया है? देखो, बच्चों के लिए निःशुल्क शिक्षा, ठीक है, बच्चों के लिए निःशुल्क शिक्षा का जो अधिकार अधिनियम लाया गया है उसमें कितने वर्ष के बच्चों के लिए यह जो अधिनियम है वो लाया गया है, ये आपको बताना है। जितने बच्चों को पता है जल्दी से कमेंट करके आंसर बताएंगे। ऑप्शंस है आपके छह से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए, सात से तेरह वर्ष के बच्चों के लिए, पांच से ग्यारह वर्ष के बच्चों के लिए, या फिर छह से बारह वर्ष के बच्चों के लिए। सही आंसर क्या होगा? तो सही आंसर होगा बच्चे इसका ए, छह से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए। मैक्सिमम बच्चे सही आंसर कर रहे हैं। इजी प्रश्न है पर सभी जितना इजी नहीं होने वाला है, है ना। तो पहला प्रश्न सबको अपने को पता चल गया कि जो शिक्षा का अधिकार अधिनियम लाया गया था वो कितने वर्ष के बच्चों के लिए था बच्चे? तो छह से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए रखा गया है। इसका थोड़ा सा मैं आपको क्या बता देती हूँ, डिटेलिंग बता देती हूँ जहां से आपके प्रश्न बन सकते हैं। अनुच्छेद इक्कीस ए के भाग तीन के माध्यम से छियासीवें संविधान संशोधन, छियासीवां संविधान संशोधन किया कब गया था यह भी आपको पता होना चाहिए, सन दो हजार में। कब किया गया था? सन दो हजार दो में किया गया था, याद रखेंगे। तो अनुच्छेद इक्कीस ए के भाग तीन के माध्यम से छियासीवां संविधान संशोधन विधेयक में छह से चौदह साल तक के सभी बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा के लिए अधिकार को मौलिक अधिकार माना गया। चीजें हमारी क्या क्लियर हो चुकी हैं। यह जो अधिनियम लाया गया है वो छह से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए लाया गया है। पहले यह फंडामेंटल राइट्स के अंतर्गत नहीं रखा गया था, इसी वजह से इसको क्योंकि हमको मौलिक अधिकार के अंतर्गत रखना था इसलिए इस पर छियासीवां संविधान संशोधन किया गया। इसके बाद हुआ ये कि जो बच्चों को निःशुल्क शिक्षा देना है ना, इसको मौलिक अधिकार के अंतर्गत रख दिया गया और अब से यह हर स्टेट के लिए जरूरी हो गया है कि 6 से 14 वर्ष के बच्चों को आपको निःशुल्क में शिक्षा प्रोवाइड करनी होगी। चीजें क्लियर? क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर दूसरा क्या बोल रहा है। अच्छा, यहाँ पर थोड़ा सा कुछ चीज बच्चों का बहुत ज्यादा मैसेज आ रहा था कि बुद्धि लब्धि क्या होता है मैडम, इस पर थोड़ी सी बातें आप बता दें। तो ध्यान रखना बच्चे, बुद्धि लब्धि का मतलब होता है सीधा सीधा जिसको आप आईक्यू कहते हैं ना, मजाक में भी हम बोल देते हैं कि तुम्हारा यार आईक्यू लेवल बिल्कुल कम है या तुम्हारा आईक्यू लेवल बहुत ज्यादा है, उसके बारे में थोड़ा सा यहाँ पर चीजें दी गई हैं, यहां से भी प्रश्न आपके बन जाते हैं। समझना, जिस बच्चे का आईक्यू लेवल 130 से अधिक है वह प्रतिभाशाली कहलाता है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको यहां पर से समझा रही हूं, अगर पता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पता है तो इसको साथ में आप नोट करते जाएंगे, यहां से प्रश्न डेफिनेटली आपके एग्जाम में देखने के लिए आपको मिलेगा। अब समझो, जिस बंदे का जो आईक्यू लेवल है, बुद्धि लब्धि जो सीमा है, अगर 130 से ज्यादा है तो वह प्रतिभाशाली कहलाता है, जीनियस कहते हैं हम उसको। वहीं अगर किसी बच्चे का आईक्यू लेवल 180 से, सॉरी, 121 से 130 तक का है तो उसे प्रखर बुद्धि का मालिक कहा जाता है। वहीं अगर 111 से 120 तक का है आपका आईक्यू लेवल तो आप तीव्र बुद्धि वाले कहलाएंगे। इक्यानवे से 110 तक का है तो आप सामान्य बुद्धि, ये सामान्य लोगों में ये पाया जाता है, ठीक है, कहलाएंगे। और अगर आपका आईक्यू लेवल 71 से 80 तक का है तो आप क्या कहलाएंगे, अल्प बुद्धि कहलाएंगे। लेकिन मंद बुद्धि हम किसको कहते हैं, जिसका आईक्यू लेवल 81 से 90 तक का होता है। कहने का मतलब है सामान्य बुद्धि कब कहलाओगे बच्चे, अगर आपका आईक्यू लेवल इक्यानवे से 110 तक का है तब आप सामान्य बुद्धि के मालिक कहलाएंगे। लेकिन अगर आपका आईक्यू लेवल इक्यासी से 90 तक का है तो आप मंद बुद्धि कहलाओगे। 90 से कम हुआ, इक्यानवे से कम हुआ मतलब आप मंद बुद्धि कहलाएंगे। सामान्य बुद्धि 90 से ज्यादा, ठीक है। उसके बाद फिर इकहत्तर से 80 की अगर हम बात कर लें तो जिसका इकहत्तर से 80 तक है वह आपका अल्प बुद्धि कहलाता है। वहीं इकहत्तर से भी कम है मतलब आप जड़ बुद्धि हो, जिसको आप इंग्लिश में इडियट कहते हैं। आगे क्या अपने को समझ में, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, बहुत काम आने वाला है, ठीक है। देखिए बुद्धि लब्धि के कहीं कहीं पर सूत्र भी पूछ दिए जाते हैं, इसलिए इसको भी यहां पर मेंशन किया गया है कि आपके आईक्यू का फॉर्मूला क्या होता है या आपके बुद्धि लब्धि का फॉर्मूला क्या होता है। तो ध्यान रखेंगे बच्चे, वास्तविक आयु अपॉन मानसिक आयु इज इक्वल टू या फिर मल्टीप्लाई हंड्रेड। कहने का एकदम सिंपल सा मतलब है कि जो भी आपका रियल आयु है, जो भी आपका वास्तविक एज है, ठीक है, इस वास्तविक एज के ऊपर में आपका मानसिक आयु रखा जाएगा। कहने का मतलब यह है कि आपका आयु डिपेंड नहीं करता कि आपकी मानसिक क्षमता कितनी होगी। सब बच्चे का अलग अलग रखता है। कोई बच्चा पांच साल की उम्र में भी कंप्यूटर बना देता है, तो कोई बच्चा पांच साल की उम्र सिर्फ पबजी खेलकर बिता देता है। वही यहाँ पर बताया गया है वास्तविक आयु मानसिक आयु बटा वास्तविक आयु इंटू हंड्रेड। यह इसका आपका आईक्यू लेवल निकालने का क्या है, फार्मूला है, पूछा गया एग्जाम में, एकदम ध्यान से आपको इसको नोट करके चलना है। चलिए आगे बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या बोल रहा है। मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है। प्रश्न आपके सामने दिख रहा है आपको क्लियर। अब बताइए इसका आंसर क्या होगा। प्रश्न बहुत ही छाट कर मैं लाई हूं, है ना, तो इससे आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए कि मैडम जो प्रश्न बता रही है क्या ये प्रश्न एग्जाम में आएगा, हंड्रेड परसेंट आएगा। इसी वजह से मैं अपना समय दे करके आप लोग के लिए बना रही हूँ वीडियो, ताकि कुछ तो आपके लिए बेनिफिट रहे, ठीक है। लास्ट जो डेज बचे हुए हैं उसमें आपको एमसीक्यू करवाया जाएगा, आप लोगों के बेनिफिट को ध्यान में रखते हुए। प्रश्न आपके सामने है, मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है। मनोविज्ञान क्या है? शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है। यह किसने कहा है? तो ऑप्शन है आपके बी एन झा ने कहा है, स्किनर ने कहा है, डेविस ने कहा है, या फिर वुडवर्थ ने कहा है। क्या लग रहा है सही आंसर बताइए। मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है, यह किसने कहा है? ए, डी और बाकी बच्चे जल्दी से कमेंट करके बताइए क्या लग रहा है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बच्चे ए, बी ए झा ने कहा है। सॉरी, क्वेश्चन नंबर सिक्स में है हम, एक बार फिर से आप देख ध्यान से देखिए क्या लग रहा है। मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है, यह किसने कहा है? जल्दी से बताइए, बी एन झा ने कहा है या फिर स्किनर ने कहा है? ए बी में कंफ्यूजन है ना, हाँ देख करके बताओ। स्किनर ने कहा है भाई, ठीक है, ए नहीं होगा बी ही होगा। स्किनर महोदय ही है जिन्होंने कहा, क्या कहा कि शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है मनोविज्ञान। स्किनर महोदय ने कहा, किसने कहा? स्किनर महोदय ने कहा। बी आपका सही आंसर हो जाएगा, बी वालों का सही आंसर है, बधाई हो। आगे बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन क्या बोल रहा है देखिए, हिंदी अक्षरों को बालक किस आयु में पहचानने लगते हैं? बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है आपके सामने। हिंदी के जो भी लेटर्स लिखे होते हैं, जो भी अक्षर आपके लिखे होते हैं, उसको जो बालक है वो किस आयु में पहचानने लगता है, ये आपको बताना है। तो तीन वर्ष में पहचानने लगता है, चार वर्ष में पहचानने लगता है, पांच वर्ष में पहचानने लगता है, या फिर छह वर्ष में पहचानने लगता है। क्या लग रहा है सही आंसर बताइए, कितने वर्ष में पहचानने लगता है? तो यहाँ पर कंफ्यूजन होगा बहुत सारे बच्चों को, बहुत सारे बच्चे बोलेंगे तीन वर्ष में पहचाना जाता है और बहुत सारे बच्चे बोलेंगे पांच वर्ष में। बात तो यह है ना कि आप जिस उम्र में अपने बच्चे को स्कूल भेजोगे उसी एज में वो क्या होता है, वहां पर अक्षरों को पहचानना चालू कर देता है, ठीक है। लेकिन इसका जो सही आंसर है वो सी को लिया गया है, इसीलिए आप भी सी को ही टिक करके आएंगे पांच वर्ष में, क्योंकि एक्चुअली में शुरुआत में क्या होता था, जो माँ बाप है अपने बच्चों को पांच साल की आयु में ही स्कूल भेजते थे ना, इसीलिए इसका आंसर भी पांच साल ही लिया गया है, ठीक है। तो सी ध्यान रखेंगे। तो अक्षरों को पहचाना बच्चा कब से सीखता है बच्चे? पांच वर्ष की आयु से सीख जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट क्या बोल रहा है, ये रहा। एलेक्सिया क्या है? जिन बच्चों को कॉन्सेप्ट वाली क्लास अभी भी चाहिए आप जा करके मेरे प्लेलिस्ट में विजिट कर सकते हैं, यहाँ पर बहुत सारी चीजें आपको बताई गई हैं इस टाइप की, ठीक है। प्रश्न है आपका, एलेक्सिया है, एलेक्सिया क्या है बताओ? पढ़ने की अक्षमता, मतलब जो पढ़ने में अक्षम होते हैं उसकी बीमारी को एलेक्सिया कहते हैं, लिखने की अक्षमता को कहा जाता है, सीखने की अक्षमता को कहा जाता है, या फिर सुनने की अक्षमता को कहा जाता है। क्या होगा सही आंसर?
ठीक, ए आपका सही आंसर होगा। वेरी गुड। पढ़ने की अक्षमता, जिसको पढ़ने में जो सक्षम नहीं है, है ना, उसको क्या जाता है, या फिर पढ़ने में जिसको डिफिकल्ट हो रहा है वह आपका क्या कहलाता है, एलेक्सिया कहलाता है। ए आपका सही आंसर हो जाएगा। वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, देखिए अगला प्रश्न है हमारा, पियाजे, पियाजे मतलब जीन पियाजे की बात हो रही है। जीन पियाजे की औपचारिक सक्रियात्मक अवस्था किस आयु अवधि तक मानी जाती है? क्या बताया जा रहा है भाई? तो यहाँ पर जो पियाजे महोदय हैं उन्होंने औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था किस आयु अवधि तक मानी जाती है? तो ऑप्शन आपके सामने है, जीरो से दो वर्ष तक की अवधि जो है उसको आप संक्रियात्मक अवस्था मानोगे, दो से सात वर्ष को मानोगे, सात से ग्यारह को मानोगे, या ग्यारह से पंद्रह वर्ष की आयु को मानोगे। क्या लग रहा है? यहां पर बात हो रहा है बच्चे संक्रियात्मक अवस्था की। किसकी बात हो रही है? संक्रियात्मक अवस्था की। जो जो बच्चे डी आंसर कर रहे हैं बिल्कुल सही है, वेरी गुड। ठीक है, डी आपका सही आंसर हो जाएगा। संक्रियात्मक अवस्था 11 से 15 वर्ष की आयु को ही माना जाता है। देखो जो हमारे जीन पियाजे महोदय हैं उन्होंने क्या किया था ना, उन्होंने यहाँ पर चीजें बिल्कुल क्लियर बता दी थी। उन्होंने चार अवस्थाएं बताए थे और चार अवस्था को किस किस नाम से जाना जाता है वो भी उन्होंने बहुत ही अच्छे से क्लियर कर दिया था। जैसे कि चार अवस्था में से एक अवस्था जो होता है उसको संवेदी प्रेरक कहा जाता है। तो संवेदी प्रेरक की अवस्था जीरो से दो वर्ष के बच्चों की कहलाती है। संवेदी प्रेरक जीरो से दो वर्ष के बच्चे इसमें आएंगे। एक बार फिर से रिकॉल कर लीजिए आप, है ना, इसी वजह से यहां पर मैंने इसको मेंशन कर दिया है। दूसरा है पूर्व संक्रियात्मक बोलेगा तो, तो पूर्व संक्रियात्मक में आपके दो से सात वर्ष का आएगा। वहीं पर अगर मूर्त संक्रियात्मक बोला तो सात से ग्यारह आ जाएगा। और वहीं पर अगर औपचारिक संक्रियात्मक बोला तो ग्यारह से पंद्रह वर्ष तक। यहां पर आप इसको एक ट्रिक से भी याद रख सकते हैं। बच्चे जब ग्यारह वर्ष की आयु में पहुंच चुके होते हैं ना, तो वो समझ चुके होते हैं कहीं ना कहीं कि किसके साथ आपको औपचारिकता निभाना है और किसके साथ आपको सच में कनेक्ट रहना है। ठीक है, ऐसे करके आप ट्रिक बना करके भी चीजों को याद रख सकते हैं। तो चीजें अपनी क्लियर हो गई क्या? जीन पियाजे महोदय ने किस प्रकार से चार अवस्था बताया था अपने को समझ आ गया। संवेदी प्रेरक अवस्था जीरो से दो वर्ष का, पूर्व संक्रियात्मक दो से सात, मूर्त संक्रियात्मक सात से ग्यारह, और वही औपचारिक बोलते तो ग्यारह से पंद्रह। कैसे याद रखना है ट्रिक मैंने आपको बता दिया। आगे बात करते हैं, नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, गर्भ में बालक को विकसित होने में कितने दिन लगते हैं? बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है, याद रखना है आपको। गर्भ में बालक को विकसित होने में कितने दिन लगते हैं? जल्दी से कमेंट करके बताएंगे बच्चे। गर्भ में बालक को विकसित होने में कितने दिन का समय लगता है? सही आंसर क्या होगा? जल्दी कमेंट कीजिए। वेरी गुड, सभी का सही आंसर आ रहा है, बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। तो गर्भ में बालक को विकसित होने में 280 दिन का समय लगता है। कितने दिन का समय लगता है बच्चे? 280 दिन का समय लगता है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं क्या बोला जा रहा है। अच्छा, यहां पर कुछ और पॉइंट आपके लिए लिखी गई है। देखिए 350 ग्राम अर्थात पूरे शरीर का एक चौथाई होता है। शैशवा काल में शिशु का मस्तिष्क तीव्र गति से विकसित होता है। ये कुछ दूसरा क्वेश्चन का है जो कि यहाँ पर इंक्लूड हो गया, पर कोई दिक्कत नहीं है। प्रश्न यहाँ पर है आपका कि शिशु का जो मस्तिष्क है वो कितने ग्राम का होता है, तो वही यहाँ पर बताया गया है कि शिशु का जो मस्तिष्क है वो शैशवाकाल में 350 ग्राम का होता है। अब ध्यान रखना, अगर ऑप्शन में 350 ग्राम नहीं दिया है और वहां पर वन सेकेंड मतलब हाफ या वन थर्ड या वन फोर्थ ऐसा कुछ दिया हुआ है, तब आपको वन फोर्थ को क्या करके आना है, टिक करके आना है। चीजें आपकी क्लियर हो चुकी होंगी जो बताना चाह रही थी मैं। चलिए आगे बात करते हैं, क्या बोला जा रहा है। किस मनोवैज्ञानिक ने अपने तीन वर्षीय पुत्र का अध्ययन किया था? ये मैंने कॉन्सेप्ट वाली क्लास में भी आपको समझाया है। वह कौन सा मनोवैज्ञानिक है जिसने अपने तीन वर्षीय पुत्र का अध्ययन किया था? मतलब बच्चे कैसे ग्रोथ करते हैं, बच्चे कैसे विकसित होते हैं, क्या-क्या चीजें वो सीखना चालू करते हैं। ऑप्शन आपके सामने, वह कौन सा मनोवैज्ञानिक है जिसने अपने तीन वर्ष के पुत्र का अध्ययन किया था? पेस्टोलॉजी है, वॉटसन है, स्टेनले हॉल है या फिर जेम्स सल्ली है। क्या लग रहा है सही आंसर क्या होगा? ए सही आंसर है भाई, बिल्कुल सही, पेस्टोलॉजी। पेस्टोलॉजी ही वो वैज्ञानिक है जिन्होंने क्या किया था, जिन्होंने अपने तीन वर्षीय पुत्र का अध्ययन किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या बोल रहा है, बालक का विकास होता है। ये भी बहुत ही बढ़िया प्रश्न है, है ना, एकदम मजेदार प्रश्न है आपके सामने है। बालक का जो विकास है वो कैसे होता है, कैसे होता है इन सेंस, सिर से पैरों की ओर होता है, पैर से सिरों की, सिर की ओर होता है, दोनों ओर से होता है, या इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व सही आंसर क्या होगा? बालक का जो विकास है वो कैसे होता है जी? बालक का जो विकास है वो कैसे होता है? जल्दी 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 कमेंट करेंगे। चलिए सही है, ए आपका सही आंसर हो जाएगा, सिर से पैर की ओर होता है। बालक का विकास कैसे होता है? बालक का जो विकास है वो सिर से पैर की ओर होता है। चीजें क्लियर है हमारी, आगे बात करते हैं। नेक्स्ट है हमारा विकास के संबंध में गलत कथन कौन सा है। अब यहां पर आपको गलत कथन बताना है ना कि विकास के संबंध में गलत कथन कौन सा है। विशिष्ट से सामान्य की ओर, विकास के संबंध में गलत क्या है ये बताना है। यहां पर हमने शुरू में क्या देखा था, यहां पर जो इससे पहले वाला प्रश्न से मिलता जुलता है लेकिन थोड़ा सा अंतर है, क्योंकि पहले प्रश्न में हमने क्लियर किया बालक का विकास होता है। बालक का विकास कैसे होता है, तो सिर से पैर की तरफ होगा, यही एक अलग प्रश्न है। और यहीं पर दूसरा प्रश्न ये बोल रहा है कि विकास के संबंध में गलत कथन क्या है, तो क्या गलत कथन है देखिए, विशिष्ट से सामान्य की ओर आपका विकास होता है, मतलब विशेष से सामान्य की ओर होगा क्या, सार्वभौमिक प्रक्रिया है विकास की प्रक्रिया एक, दिशा सिर से पैर की ओर होती है या फिर वर्तुलाकार गति होता है। अब एक बात समझना, जब भी विकास होगा वो आपका सामान्य से विशेष की ओर होता है बच्चे, हमेशा आप सामान्य से विशेष की ओर जाएंगे। जैसे कि मान लीजिए आप अपने घर में खाना भी बना रहे हैं तो अभी आप एकदम नॉर्मल सामान्य लेवल का खाना बना रहे हैं, पर बनाते बनाते आप विशेष लेवल का खाना बनाने लग जाएंगे, है ना, तो सामान्य से विशेष लेवल। तो वैसे ही यहाँ पर विकास के लिए भी आपको याद रखना है, कभी भी विशिष्ट से सामान्य की ओर नहीं होगा, आप सामान्य से विशेष बनेंगे, ना कि विशेष से आप सामान्य बनाएंगे। चीजें क्लियर। बाकी ये दोनों तो, ये तीनों ही जो लाइन है वो आपके विकास से कनेक्टेड है। प्रश्न में हमारा गलत कथन बताना था ना, तो वही चीज है। तो आपके क्वेश्चन नंबर तेरह का सही आंसर क्या हो जाएगा बच्चे? ए हो जाएगा, क्योंकि विकास हमेशा सामान्य से विशेष की ओर होती है। वेरी गुड। चलिए आगे प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौदह क्या बोल रहा है? गर्भाधान काल की अवस्था नहीं है, ये अवस्था दिख रहा है आप लोग को। अब इसमें आप बताओ कि गर्भाधान, प्रश्न को सबसे पहली बात तो बहुत अच्छे से पढ़ना, माइनस मार्किंग है, फिर से बता दे रही हूं, हड़बड़ी में गड़बड़ी मत करना, ओवर कॉन्फिडेंस में चले जाओगे नहीं तो। प्रश्न क्या बोल रहा है? गर्भाधान काल की अवस्था क्या है? अब तुम बोल दोगे हमने तो शिशु अवस्था पढ़ा था, बाल्य अवस्था पढ़ा था, किशोर अवस्था पढ़ा था, लेकिन प्रश्न में अवस्था नहीं पूछ रहा है बच्चे, प्रश्न में आपका पूछ रहा है गर्भाधान काल की अवस्था कौन सी नहीं है? तो शैशवावस्था नहीं होगी, क्योंकि शैशवावस्था कब आएगी? जब बच्चा पैदा हो जाएगा, उसके बाद फिर वो शिशु बनेगा। आया ना समझ में? जब तक वो गर्भ में रहेगा डिम भी आएगा, बीजकरण भी आएगा, भ्रूणावस्था भी आएगा, लेकिन शैशवावस्था पैदा होने के बाद की अवस्था है। चीजें क्लियर है? प्रश्न बहुत आराम से पढ़ना, फिर से बोल रही हूं, माइनस मार्किंग है, हड़बड़ी में गड़बड़ी बिल्कुल नहीं करना है। चलिए आगे बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या बोला जा रहा है? मानव जीवन की मनोभौतिक एकता कहलाती है। ये भी बहुत ही अच्छा प्रश्न है। बोला जा रहा है मानव जीवन की मनोभौतिक एकता क्या कहलाती है? मानव जीवन की मनोभौतिक एकता क्या कहलाती है? ऑप्शन आपके सामने है। मन तथा शरीर का जो विकास होता है उसे ही आपका मनोभौतिक एकता कहते हैं, या फिर शरीर तथा हड्डी का जो विकास होता है उसको मनोभौतिक एकता कहते हैं, या फिर शरीर तथा हृदय का जो विकास होता है उसको मनोभौतिक एकता कहते हैं, या आत्मा तथा मांसपेशी का जो विकास होता है उसको, उसको मनोभौतिक एकता कहते हैं। चलिए आंसर बताइए क्या लग रहा है, सही आंसर क्या होगा? जल्दी से कमेंट करके बताएंगे। पंद्रहवां का कौन सा आंसर होगा सही? मानव जीवन की मनोभौतिक एकता क्या कहलाती है? जल्दी से कमेंट करके बताइए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन जल्दी बताएंगे। D C D C D C, अरे इतना कंफ्यूजन, सीधा सा आंसर हो जाएगा बच्चे ए। हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा? ए। याद रखना मनोभौतिक में मन और भौतिक मतलब शरीर, ठीक है, मन और भौतिक मतलब होता है आपका शरीर, तो मन और शरीर का जो विकास है उसे ही आपका मनोभौतिक एकता कहा जाता है, ठीक है ना। सही आंसर, मजा आ गया प्रश्न एकदम। चलिए आगे बढ़-, आगे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह क्या बोला जा रहा है? गर्भ में सर्वप्रथम किसका निर्माण होता है? बहुत ही बढ़िया प्रश्न है। गर्भ में जब निर्माण होता है ना, बीज से जब बच्चा बनना चालू होता है तो सबसे पहले किसका निर्माण होता है बताइए? तो गर्भ में सबसे पहले पैर का निर्माण होता है, सिर का निर्माण होता है, धड़ का निर्माण होता है, या फिर सभी का एक ही बार में निर्माण हो जाता है। क्या लग रहा है? आंसर कमेंट करके बताएंगे।
चलिए मैक्सिमम बच्चे सही आंसर कर रहे हैं, बी आपका सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि गर्भ में सबसे पहले आपके सिर का निर्माण होता है। किसका निर्माण होता है? सिर का निर्माण होता है। वेरी गुड। आगे प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्रह क्या बोल रहा है। देखिए, जन्म के समय शिशु में कितनी हड्डियां होती है? बेहतरीन प्रश्न। जन्म के समय शिशु में कितनी हड्डियां होती है, जल्दी से बता दो मेरे को, जल्दी बताओ। जिस टाइम पर बच्चा जन्म लेता है उस टाइम पर शिशु में कितनी हड्डियां होती है? क्या सही आंसर लग रहा है? सी, वेरी गुड, सी आपका सही आंसर हो जाएगा 270। बाद में तो 206 ही बचते हैं हमारे पास, है ना, लेकिन जिस टाइम पर बच्चा जन्म होता है बच्चे, उनके पास 270 हड्डियां होती है। कितनी हड्डी होती है? 270 हड्डी होती है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 18। फिर से वही क्वेश्चन रिपीट हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट बोल रहा है, एक अच्छा अध्यापक विद्यार्थियों के मध्य क्या बढ़ावा देता है? एक जो अच्छा अध्यापक रहेगा ना, वो विद्यार्थियों के मध्य बढ़ावा देता है। किस चीज का बढ़ावा देता है? प्रतियोगिता की भावना का, मतलब स्टूडेंट में कंपटीशन की भावना वो लाएगा, या सहयोग की भावना का विकास करेगा, या प्रतिद्वंदिता की भावना का विकास करेगा, या तटस्थता की भावना का विकास करेगा। क्या लग रहा है? सही आंसर बताइए, तो आप ऐसे ही आंसर ले सकते हो, नहीं भी पढ़े हो तब भी ले सकते हो, है ना। वेरी गुड, बी आपका सही आंसर हो जाएगा। एक जो अच्छा अध्यापक रहता है वो हमेशा अपने स्टूडेंट के बीच सहयोगिता की भावना को पन पाएगा, ना कि कंपटीशन की भावना को, है ना। ये आपका एक सही आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं, 19 क्या बोल रहा है। कितने सारे प्रश्न आप सही लगा रहे हैं, खुद को एनालिसिस करो कि आपकी तैयारी कितनी हुई है, ठीक है, क्योंकि प्रश्न एकदम जबरदस्त है, आप लोग को देख के समझ में आ चुका होगा। आगे बात करते हैं, बालक के जन्म के समय शिशु के मस्तिष्क का भार, यही प्रश्न था जिसका डिटेलिंग मैंने वहां पे आपको करवाया था, है ना, यही प्रश्न है। क्या बोल रहा है? बालक के जन्म के समय शिशु के मस्तिष्क का भार कितना होता है? कितना होता है जी? जब बालक जन्म लेता है तब उसके मस्तिष्क का भार कितना होता है? जल्दी से कमेंट करके बताओ। 300 ग्राम होता है, 350 ग्राम होता है, 400 ग्राम होता है, या 450 ग्राम होता है? बच्चा जब जन्म लेता है तब उसके मस्तिष्क का भार, बी सही आंसर, वेरी गुड, 350 ग्राम होता है। कितना होता है? 350 ग्राम होता है। और मैंने जैसे कि बताया, अगर हाफ में आ गया ऑप्शन, या वन थर्ड है, या वन फोर्थ है, तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? वन फोर्थ। ध्यान रखेंगे, ऐसे भी आपका पूछा जा सकता है, है ना। तो जब बालक जन्म लेता है तो उस टाइम पर उसका भार कितना होता है, चीजें क्लियर है। अगला प्रश्न आपका, कल्पना जगत में विचरण होता है। बढ़िया प्रश्न है, बिल्कुल आपको कंफ्यूज किया जा सकता है। प्रश्न आपके सामने है, कल्पना जगत में विचरण होता है, कौन सी अवस्था में, कौन सी अवस्था है जिसमें आप कल्पना जगत में विचरण करते रहते हैं? शैशवावस्था है जिसमें आप सिर्फ कल्पना में खोए रहते हैं, किशोरावस्था है जिसमें आप सिर्फ कल्पना में खोए रहते हैं, बाल्यावस्था में आप खोए रहते हैं, या फिर शैशवावस्था और किशोरावस्था दोनों हो जाएगा। क्या लग रहा है? जल्दी से कमेंट करके बताएंगे।
D D D D D, ठीक जी, डी आपका सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि एक तो शैशवावस्था और किशोरावस्था दोनों ही जो अवस्था है वो आपकी कल्पना की अवस्था होती है, क्योंकि शिशु अवस्था में भी आप कल्पना में घूमते रहते हैं और किशोरावस्था में भी घूमते रहते हो। खाली सोए रहोगे आपका दिमाग चिंतन करते रहेगा, अरे यार काश मैं डिप्टी कलेक्टर बन जाता, समझ रहे हो ना, ये कल्पना वाली बात हो गई। और कुछ लोग तो फिर कल्पना में ही खोए रहते हैं, है ना। तो डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 21 क्या बोल रहा है, बालक मुख्य रंगों की पहचान कर लेता है। क्या बोला जा रहा है, रंगों की पहचान की बात हो रही है, तो बालक जो है कौन सी उम्र में रंगों की पहचान कर सकता है? प्रश्न बढ़िया है, आपके सामने है। वह कौन सी अवस्था है जिसमें बालक रंगों की पहचान करना सीख जाता है? 5 वर्ष में रंगों को पहचानने लगता है, 2 वर्ष में पहचानने लगता है, 3 वर्ष में पहचानने लगता है, या फिर 4 वर्ष में पहचानने लगता है? क्या लग रहा है सही आंसर क्या हो जाएगा? कौन सी अवस्था है जिसमें बच्चा रंग को पहचानने लगता है कि ये पर्पल है, ये महरूम है, ये कत्था है या ये लाल है? कौन सी उम्र में? वेरी गुड, ए आपका सही आंसर हो जाएगा 5 वर्ष की उम्र। 5 वर्ष की उम्र में ही वो रंगों को भी पहचानना चालू करता है, 5 वर्ष की उम्र में ही वो अक्षरों को भी पहचानना चालू करता है। ये सारे पॉइंट्स आपको क्लियर होने चाहिए, है ना। 3 वर्ष और 5 वर्ष में कभी भी कंफ्यूज नहीं होना, आंसर आएगा 5 वर्ष ही लेना है आपको, ठीक है, क्योंकि शुरुआत में ये 3 वर्ष से स्कूल भेजना हम अभी से ना सीख रहे हैं, और जब हम स्कूल भेजेंगे तभी तो बच्चा सीखेगा, लेकिन पहले 5 वर्ष के बच्चों को ही स्कूल भेजा जाता था ना, इसीलिए सभी आंसर 5 वर्ष का ही लिया गया है। माइंड एकदम क्लियर रखो, 5 वर्ष ही आंसर में लेकर के आना है, आएगा ही आएगा 100% ये प्रश्न। और एनालिसिस जब करने आऊंगी ना और तुम लोग आंसर किए कि मैडम हमने 3 वर्ष लिया है, फिर सोच ही लेना तुम लोग, ठीक है। 5 वर्ष मतलब 5 वर्ष, माइंड में क्लियर रखो। पहले 5 वर्ष में स्कूल भेजते थे, इसलिए बच्चा सब चीज 5 वर्ष की आयु में ही सीखता था। बस एक चीज आपको क्लियर रखना है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न, छोटे छोटे वाक्यों को बोलना तथा 3 पहियों की साइकिल में चलना, यह कार्य किस अवस्था का है? देखो बढ़िया प्रश्न है ना। छोटे छोटे वाक्य को बोलना बच्चा कब सीखता है? साथ में 3 ठो वाली जो गाड़ी नहीं रहती है जी, ऐसे हाथ में पकड़ करके जो ढुलाते रहते हैं, तो 3 पहियों वाली गाड़ी में या साइकिल में चलना यह कौन सी अवस्था में होता है? शैशवावस्था में होता है, बाल्य अवस्था में होगा, किशोरावस्था में होगा, या फिर प्रौढ़ अवस्था में होगा? क्या लग रहा है सही आंसर? सभी बच्चे सही ही आंसर करेंगे, है ना। इसका मैक्सिमम बच्चे ए आंसर कर रहे हैं। चलिए, हाँ भाई, बच्चे जब बड़े हो जाएंगे तब वो बाल्यावस्था में, अब जब हाथ पैर से चलेंगे तो गाड़ी से क्यों चलेंगे 3 चक्का वाला? कॉमन सेंस की बात है, ए हमारा सही आंसर हो जाएगा, शैशवावस्था में, है ना। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 23 क्या बोल रहा है, निम्न में से किस घटना की ओर बालक सर्वप्रथम आकर्षित होता है? देखो बढ़िया प्रश्न है और ये 100% मैक्सिमम बच्चे गलत आंसर करेंगे। प्रश्न आपके सामने है कि कौन सी घटना है जिसके तरफ बालक सबसे पहले आकर्षित होता है? प्रकाश की ओर पहले आकर्षित होगा, मां की तरफ आकर्षित होगा, ध्वनि की तरफ होगा या भोजन की तरफ होगा? कंफ्यूज करने के लिए यह प्रश्न को लिया गया है, ऑप्शन दिया गया है आपके सामने। चलिए, सबसे पहले बच्चा किस ओर आकर्षित होगा? प्रकाश की तरफ, मां की तरफ, ध्वनि की तरफ या फिर भोजन की तरफ? मुझे पता था, मुझे पता था मैक्सिमम बच्चे इसका गलत आंसर करेंगे, तो करेक्शन कर लो। बच्चा सबसे पहले प्रकाश की तरफ आकर्षित होता है। किसकी तरफ? प्रकाश की तरफ। क्यों? क्योंकि एक बात समझना, जब बच्चा गर्भ में भी होता है ना, तो जब उसके माँ के पेट में, उसके नाभि में कोई लाइट पड़ता है, कोई प्रकाश पड़ता है, जब आप सोनोग्राफी करवाने जाते हैं या कोई भी अवस्था, कुछ भी रीजन से आपके पेट में जब प्रकाश पड़ता है ना, तो वह प्रकाश सीधे जाकर के बच्चे को दिखता है और बच्चा उसी टाइम पर प्रकाश से आकर्षित होना चालू हो जाता है। जन्म के बाद बाकी चीजों को जानेगा, लेकिन प्रकाश, ठीक है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? प्रकाश। लिख लो, अपने बुद्धि में घुसा लो इस बात को, ठीक है। प्रकाश क्या आ जाएगा? प्रकाश। बच्चे सबसे पहले किसकी तरफ आकर्षित होगा? प्रकाश की तरफ आकर्षित होता है। चलिए आगे प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 क्या कहा जा रहा है? बालक की जिज्ञासा को क्या किया जाना चाहिए? बालक मान लो किसी बात को लेकर के जिज्ञासु है, वो आपसे कुछ जानना चाह रहा है, तो आपका क्या कर्तव्य बनता है कि उसकी जिज्ञासा को सुनकर के दमन करो, शांत करवाओ, उत्तेजित करवाओ या सक्रिय करवाओ। तो हमारा फर्ज है कि बच्चा जब जिज्ञासु है, जिज्ञासा प्रवृत्ति का है, तो उसके जिज्ञासा को आपको क्या करना है? शांत करना है। क्या करना है? शांत करना है। चीजें क्लियर हो गई हमारी। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 25 क्या कहा जा रहा है? निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? सही बात बताना है। ऑप्शन है आपका, लड़के अधिक बुद्धिमान होते हैं। अच्छा, इतनी बड़ी गलतफहमी, इतनी बड़ी गलतफहमी, ठीक है। दूसरा ऑप्शन बोल रहा है लड़कियां अधिक बुद्धिमान होती है। इतनी बड़ी गलतफहमी, इसके लिए भी बोल रही हूँ ना, देखो मैं कोई मतभेद नहीं कर रही हूँ, ठीक है। तीसरा बोल रहा है बुद्धि का लिंग से संबंध नहीं है, और चौथा बोल रहा है सामान्यतः लड़के लड़कियों से अधिक बुद्धिमान होते हैं। अच्छा, क्या लग रहा है सही आंसर? तो निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? कौन सा हो जाएगा भाई? सी हो जाएगा ना, कि बुद्धि का लिंग से संबंध नहीं है। किससे संबंध नहीं है? लिंग से संबंध नहीं है। मैटर नहीं करता तुम लड़के हो, तुम्हारे पास ज्यादा बुद्धि होगा जरूरी नहीं है, ठीक है, और तुम लड़की हो इसका मतलब तुम्हारे पास ज्यादा बुद्धि होगा ये जरूरी नहीं है। देखो एक लड़का जो है जितना अच्छे से बिजनेस कर सकता है ना, उतने अच्छे से एक लड़की भी कर सकती है, और लड़की जितने अच्छे से खाना बना सकती है ना, लड़का भी उतने अच्छे से खाना बना सकता है। समझ रहे हो ना? तो बुद्धि का लिंग से कोई लेना देना नहीं है। जितने बच्चे लाइव देख रहे हैं, सेशन को पहले लाइक कर देंगे और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिए, ठीक है। आप लोग का परम कर्तव्य है ये, है ना। आगे बात कर ले, चलिए क्वेश्चन नंबर 26 क्या बोला जा रहा है? वही प्रश्न आ गया, लिंग से कोई लेना देना नहीं है। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 26, किशोर अवस्था में सामाजिक विकास पर जिसका प्रभाव नहीं पड़ता वह कौन सा है? देखो जब आप किशोर अवस्था में पढ़ते हैं तो सामाजिक विकास पर जिसका प्रभाव नहीं पड़ता वह निम्न में से कौन सी है? तो किस पर प्रभाव नहीं पड़ता है भाई? तो रुचियों पर प्रभाव नहीं पड़ता है जब आप किशोर अवस्था में होते हैं। लाइक का बटन दबाने में क्या उंगली दर्द देगा तुम लोगों का, दबा दो यार, ठीक है, और शेयर भी कर दो अपने फ्रेंड्स के साथ। दूसरा बोल रहा है आवश्यकताएं, प्रश्न क्या बोल रहा है? सामाजिक विकास पर जिसका प्रभाव नहीं पड़ता, किस पर नहीं पड़ता? रुचियों का, आवश्यकताओं का, असुरक्षा का या अभिवृत्ति का? क्या लग रहा है? क्वेश्चन नंबर 26 आपके सामने है, सही आंसर बताइए जल्दी से। किशोरावस्था में सामाजिक विकास पर जिसका प्रभाव नहीं पड़ता है, किसका प्रभाव नहीं पड़ता है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका सी, क्योंकि जैसे आप किशोरावस्था में पहुंचते हैं ना, आप अपने आप को पहलवान समझने लगते हैं, समझ रहे हो? तो सी आपका सही आंसर हो जाएगा असुरक्षा। क्लियर है क्या चीजें? कोई दिक्कत, कोई परेशानी पूछ सकते हो कहीं पर भी। अगर आपको पूछना मैडम ऐसे कैसे हो गया, बिल्कुल पूछ सकते हो, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं किशोरावस्था में। देखो ये भी बढ़िया प्रश्न है। किशोरावस्था में चरित्र निर्माण से जो अवस्था संबंधित है वह निम्न में से कौन सा है? किशोरावस्था में चरित्र निर्माण से जो अवस्था संबंधित है, पहला परंपराओं को धारण करने की अवस्था है यह जो किशोरावस्था है। दूसरा आधारहीन आत्मचेतना की अवस्था है, आधार युक्त आत्मचेतना की अवस्था है। देखो यहाँ पर आधारहीन है ना और यहाँ पर आधार युक्त है, दोनों में अंतर बता दे रही हूँ। स्वकेंद्रित अवस्था है, क्या लग रहा है भाई? किशोर अवस्था है, चरित्र निर्माण की अवस्था है और किससे यह संबंधित है, यह अवस्था किससे संबंधित है? जल्दी से बताइए। 27 का कौन सा आंसर आपको सही लग रहा है? बी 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 बी, अरे पढ़ लो पहले प्रश्न तो पढ़ लो, बस बी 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 किए जा रहे हो। चलिए 27 का सी आपका सही आंसर हो जाएगा बच्चे। सी क्या बोल रहा है? आधार युक्त आत्मचेतना की अवस्था होती है। जैसे आप किशोर अवस्था में प्रवेश करते हैं, आपके घर वाले आपके चरित्र को लेकर के ऑटोमेटिक आपको ज्ञान देना चालू कर देते हैं, है ना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, आधार युक्त आत्मचेतना की अवस्था है, आधार युक्त आत्मचेतना की अवस्था है। चीजें क्लियर? चलिए आगे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 28 क्या बोल रहा है? देखो शरीर के आकार में बुद्धि होती है, क्योंकि क्या बोला जा रहा है, प्रश्न बोल रहा है शरीर के आकार में बुद्धि नहीं वो वृद्धि होगा। तो शरीर के आकार में वृद्धि होती है, शारीरिक और गत्यात्मक विकास क्यों होता है भाई? शरीर के आकार में वृद्धि क्यों होता है, किस वजह से होता है? तो शरीर के आकार में वृद्धि होती है क्योंकि शारीरिक और गत्यात्मक विकास की वजह से, संवेगात्मक विकास की वजह से आपके शरीर के आकार में वृद्धि होता है, संज्ञानात्मक विकास की वजह से होता है, या फिर नैतिक विकास की वजह से होता है। क्या लग रहा है सही आंसर? ऑप्शन आपके सामने है। आपके शरीर में जो विकास होता है, जो आकार में वृद्धि होती है, वो शारीरिक और गत्यात्मक विकास की वजह से होता है, या फिर संवेगात्मक विकास की वजह से होता है, या संज्ञानात्मक, संज्ञानात्मक मतलब ज्ञान और ज्ञान मतलब मानसिक से संबंधित है, नैतिक विकास से है। क्या लग रहा है सही आंसर हो जाएगा बच्चे ए।
शरीर के आकार में वृद्धि होती है जब आपका शारीरिक विकास होगा, जब गत्यात्मक विकास होगा, तभी तो आकार में भी वृद्धि होगी ना। तो ए आपका सही आंसर हो जाएगा। संवेगात्मक हो ही नहीं सकता, दुख, खुशी, प्रेम, इश्क, मोहब्बत से कोई लेना देना नहीं है शरीर के आकार में वृद्धि से। संज्ञानात्मक ज्ञान से कोई लेना देना नहीं है, नैतिकता का तो भाव ही नहीं है। समझ आ गया क्या? तो शरीर के आकार का संबंध सिर्फ शारीरिक और गत्यात्मक से होगा। चीजें क्लियर रखो अपने माइंड में। आगे बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर उनतीस क्या बोल रहा है? किशोरावस्था एक नया जन्म है, इसमें उच्चतर और श्रेष्ठतर मानव विशेषताओं का जन्म होता है। कथन किसका है? बढ़िया है, ऐसे प्रश्न आए नहीं तो फिर कैसे मजा आएगा। यह कथन किसका? यही प्रश्न तो है जो तुम लोग को ले डूबेगा अगर अच्छे से नहीं पढ़े होगे तो। ठीक है, क्या बोल रहा है? तो किशोरावस्था एक नया जन्म है, इसमें उच्चतर और श्रेष्ठ मानव विशेषताओं का जन्म होता है। बोलते हैं ना किशोरावस्था ही वो अवस्था है जिसमें आप डूब भी जाओगे और निखर भी जाओगे, इसीलिए बोला जाता है किशोरावस्था का एक नया जन्म का अवस्था है। अब देखो ये कहा किसने है? जॉन एंड सिम्पसन ने कहा है, गैसल ने कहा है, स्टैनली हॉल ने कहा है, या फिर ग्रिड फ्रे ने कहा है। 29 आंसर बताइए क्या लग रहा है, किसने कहा है? चलिए इसका सही आंसर हो जाएगा बच्चे सी, स्टैनली हॉल ने कहा है। अब इसको ट्रिक से बता रही हूँ, याद रखना, फनी है ट्रिक लेकिन याद रहेगा, आपके एग्जाम में हेल्प करेगा। बोला जा रहा है कि किशोरावस्था एक नया जन्म है, तो किशोरावस्था में क्या होता है? किशोरावस्था में आपका नया जन्म होता है। सी आपका सही आंसर होगा बच्चे, स्टैनली हॉल ने कहा है, ठीक है, बी नहीं होगा, सी होगा। अब इसको याद कैसे रखना, किशोरावस्था में आपका फिर से जन्म होता है ऐसा बोला जा रहा है। अब किशोरावस्था में आप बड़े हो गए हो, आपका आकार बढ़ गया है, आपका हाइट बढ़ गया है, आपका सब कुछ बढ़ गया है, तो किशोरावस्था में जब आपका फिर से जन्म होगा मतलब आपको हॉल लेना पड़ेगा ना, हॉल में आपका जन्म होगा। आप क्योंकि आप बड़े हो चुके हो, किशोरावस्था में आप बड़े हो चुके हो, इसलिए आपका जन्म कहाँ होगा? हॉल में होगा। और इसी ट्रिक को याद कर लेना, स्टैनली हॉल। तो किशोरावस्था में फिर से जन्म होता है, यह बात जैसे ही आई तो फिर से जन्म कहाँ होगा? हॉल में होगा। और ये बात किसने कहा था? स्टैनली हॉल ने कहा था। बस ये ट्रिक याद कर लो, तुम्हारे बहुत काम आएगा, ठीक है। आगे बात करते हैं, बालक का विकास परिणाम है। बालक का विकास परिणाम क्या है? मतलब बालक का जो विकास होता है वो कैसे होता है जी बताइए? वंशानुक्रम होता है, ठीक है, वंशानुक्रम होता है, या फिर वातावरण के अनुसार होता है बालक का जो विकास है, या फिर वंशानुक्रम और वातावरण की अंतःक्रिया का परिणाम है जो विकास होता है वो, या फिर आर्थिक कारकों का परिणाम है बालक का जो विकास होता है वो। क्या लग रहा है? क्वेश्चन नंबर तीस का सही आंसर क्या हो जाएगा? क्या सिर्फ वंशानुक्रम के अनुसार उसका विकास होता है, या सिर्फ वातावरण? बी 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 क्या होता है यार, सिर्फ वातावरण के अनुसार होता है क्या?
तो फिर ऐसा क्यों बोलते हैं जब बच्चा जन्म होता है तो कि ये तो बिल्कुल अपने बाप पर गया है, इसका बाप अमिताभ बच्चन था इसलिए ये भी अमिताभ बच्चन जैसे हुआ है, इतना लंबा है, इसके बाप की हाइट कम है तो इसकी भी हाइट कम है, ऐसा क्यों बोलेंगे फिर जब वंशानुक्रम नहीं आएगा तो? तो सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? सी हो जाएगा, क्योंकि बच्चा का जो विकास है वो वंश के आधार पर भी होता है और साथ में वातावरण के अनुसार भी होता है। चीजें क्लियर है? आगे अपने को समझ में? अब वंशानुक्रम तो आप समझ गए, वातावरण क्यों बोला जा रहा है? वातावरण इन सेंस आपके माहौल की बात हो जाती है। मान लीजिए आप अच्छे घर से बिलोंग करते हैं, पौष्टिक खाना खा रहे हैं, हिष्ट पुष्ट हो गए जैसा तुम्हारा खानदान होगा, लेकिन तुम्हारा खानदान मान लो हिष्ट पुष्ट वाला है पर तुमको खाना ही अच्छे से नहीं मिल रहा है, तब तो तुम कुपोषण के शिकार हो गए ना। तो इसीलिए याद रखेंगे एक बच्चे के विकास में वंश का जितना प्रभाव पड़ता है उतना ही आपके पर्यावरण का भी प्रभाव पड़ेगा, वातावरण का भी प्रभाव पड़ता है। चीजें हमारी क्लियर हो गई, आगे बात करते हैं अगला प्रश्न क्या बोल रहा है। देखिए क्वेश्चन नंबर 31 ये रहा आपके सामने। मानसिक विकास का संबंध किससे नहीं है? प्रश्न बार बार पढ़ना, फिर से बोल रही हूं, है ना, माइनस मार्किंग है, वन फोर्थ कट जाएगा। प्रश्न बोल रहा है मानसिक विकास का संबंध नहीं है, किससे नहीं है? तो मानसिक विकास का संबंध शिक्षार्थी का वजन एवं ऊंचाई, जो शिक्षार्थी है उसका वजन और ऊंचाई, इसका संबंध मानसिक विकास से नहीं है। दूसरा बोल रहा है तर्क और निर्णय, ये माइंड से संबंधित नहीं है। स्मृति का विकास, अवबोध की क्षमता, क्या लग रहा है? सही आंसर क्या हो जाएगा? दिख रहा है, देखकर ही समझ आ जा रहा है मैडम यही होगा, क्योंकि यहाँ पर मानसिक विकास का रिलेशन तो तर्क लेने से भी है, स्मृति से भी है और अवबोध से भी है, है ना। ये हमारा सही आंसर हो जाएगा। मैक्सिमम बच्चे इसका सही आंसर कर रहे हैं, वेरी गुड वेरी गुड। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू क्या बोला जा रहा है? तनाव और क्रोध की अवस्था, ये तो बढ़िया प्रश्न है, चलो बता दो मुझे, तनाव और क्रोध की अवस्था किसको कहा जाता है? शैशवावस्था को कहेंगे? इस उम्र में आपको क्रोध आएगा पर तनाव आएगा यार? नहीं। बाल्यावस्था, किशोरावस्था या फिर वृद्धावस्था? क्वेश्चन नंबर थर्टी टू क्या लग रहा है सही आंसर? तनाव और क्रोध की अवस्था, हाँ बिल्कुल सही पकड़े हो, किशोरावस्था ना, ये वही अवस्था है जिसमें जो बच्चे हैं ना अपने आप को शेर समझने लगते हैं, मतलब जितना गुस्सा है वो तो मेरी अंदर है, तुमको नहीं पता है बेटा तुम्हारा बाप बैठा है सामने में जो इस एज से गुजर चुका है, ठीक है। तो याद रखेंगे तनाव इस उम्र में आपको बहुत ज्यादा होगा। एक तो पढ़ाई का ही स्ट्रेस लो तो बहुत बढ़िया है, लेकिन इस उम्र में पहुंचकर आजकल के बच्चे पढ़ाई के, पढ़ाई में बहुत कम स्ट्रेस लेते हैं, बाकी चीजों में कुछ जरूरत से ज्यादा ही स्ट्रेस लेते हैं, इसीलिए इसको तनाव की अवस्था भी कहा जाता है, ठीक है। और उसके साथ साथ क्रोध तो भाई ऐसा लगता है कि हम ही हैं बस, ठीक है ना, समझ गए। तो किशोरावस्था याद रहेगा, किशोरावस्था, क्योंकि शैशवावस्था में तनाव तो हो ही नहीं सकता, बाल्यावस्था में क्रोध हो सकता है पर तनाव का नहीं रहता है, किशोरावस्था में दोनों रहता है। वृद्धावस्था में आप क्रोध कर करके कर करके कर करके शांत हो चुके होते हैं, इसीलिए यह अवस्था शांति की अवस्था होता है, ठीक है। आगे ना अपने को समझ में। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री क्या कहा जा रहा है, किशोरावस्था की प्रमुख समस्या क्या है, यह भी प्रश्न देख ही लो। बोला जा रहा है कि किशोरावस्था की प्रमुख समस्या क्या है, बताओ। वजन बढ़ाने की समस्या, <laughs> ठीक है, किशोरावस्था की समस्या क्या है? वजन बढ़ाने की समस्या, शिक्षा की समस्या, समायोजन की समस्या, या फिर अच्छे परीक्षा परिणाम देने की समस्या। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री क्या लग रहा है जी? वेरी गुड, सभी के सभी बच्चे सही आंसर कर रहे हैं, सी आपका सही आंसर हो जाएगा। तो किशोरावस्था में सबसे प्रमुख जो समस्या है ना, वो आपके समायोजन की समस्या होती है, मैनेजमेंट की व्यवस्था की होती है, है ना, समायोजन की समस्या, ये सबसे बड़ा समस्या आपके सामने रहता है। आजकल के लोगों को हालांकि वजन बढ़ाने और वजन कम करने की समस्या ज्यादा रहती है, वो अलग बात है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, व्यक्तित्व विकास की अवस्था कौन सी है? व्यक्तित्व के विकास की अवस्था कौन सी है? अधिगम एवं वृद्धि, व्यक्तित्व एवं अध्ययन, उपचारात्मक अध्ययन, या इनमें से कोई नहीं। क्या प्रश्न में बोल रहा है? व्यक्तित्व विकास बोल रहे हैं ना, आपके अंदर व्यक्तित्व विकास की जो अवस्था है उसके बारे में बताया जा रहा है। तो अधिगम एवं बुद्धि, वृद्धि, बुद्धि नहीं ये वृद्धि है, ठीक है, व्यक्तिवृत्ति अध्ययन, उपचारात्मक अध्ययन, या फिर इनमें से कोई नहीं। थर्टी फोर का आंसर करेंगे जल्दी से। ए, वेरी गुड, सही है जी आपका आंसर, अधिगम एवं वृद्धि। तो व्यक्तित्व विकास की अवस्था में क्या जाएगा? अधिगम एवं वृद्धि। क्या जाएगा? अधिगम एवं वृद्धि। जिसको नहीं पता था माइंड में छाप लो, ए आंसर होगा सही। जिसको भी नहीं पता था छाप लीजिए। व्यक्तित्व विकास की अवस्था अधिगम एवं वृद्धि, अधिगम एवं वृद्धि। व्यक्तित्व का विकास कैसे होगा? अधिगम, अधिगम मतलब सीखना, सीखने की प्रवृत्ति का विकास, ठीक है, और वृद्धि तो फिर होनी चाहिए। चलिए आगे बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव क्या बोला जा रहा है? जीन पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास की अवस्था क्या है? बहुत ही अच्छे से मैंने इन चीजों को आपको समझाया हुआ है। कॉन्सेप्ट वाली क्लास अगर आप लोगों ने नहीं देखी है तो अभी भी मत देखना, क्या देखोगे, दस दिन बचा है उसमें एमसीक्यू ही करो यार, ठीक है। देखो जीन पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास, संज्ञानात्मक मतलब ज्ञान और ज्ञान मतलब मानसिकता की बात हो रही है। तो संज्ञानात्मक विकास की कितनी अवस्था दिया है जीन पियाजे ने जी? कितनी अवस्था दिया है? मैक्सिमम बच्चे सही आंसर कर रहे हैं। इधर वाले का क्या हाल है भाई, बताइए सही आंसर क्या होगा थर्टी फाइव का? ठीक, आप भी सही आंसर कर रहे हैं, ए आपका सही आंसर हो जाएगा चार। तो संज्ञानात्मक विकास की अवस्था कितने दिए हैं जीन पियाजे ने? चार दिए हैं। जीन पियाजे ने संज्ञानात्मक अवस्था का कितना दिया है? संज्ञानात्मक विकास के लिए कितनी अवस्था दी है? चार अवस्थाएं दी है, याद रखना है आपको। नेक्स्ट, कोई व्यक्ति एक प्रभावकारी तरीके से एक हुनर कैसे सीख सकता है? यह भी बढ़िया प्रश्न है। मान लो कोई व्यक्ति है और वो कोई एक हुनर सीखना चाहता है, तो प्रभावकारी ढंग से वो कैसे सीखेगा? अवलोकन करके सीखेगा, सुन सुनकर उन चीजों को सीखेगा, पढ़ करके सीखेगा, या फिर खुद कर कर सीखेगा? मान लो कोई व्यक्ति है, कोई चीज सीखना चाहता है, कोई हुनर सीखना चाह रहा है, कैसे सीखेगा? सुनकर, देखकर, बोलकर, या उस चीज को खुद करके? क्या सही आंसर रहेगा? एकदम आराम से प्रश्न है, बढ़िया प्रश्न है। क्या लग रहा है? सही आंसर हो जाएगा आपका डी। वेरी गुड, मैक्सिमम बच्चों का सही आंसर है, क्योंकि जितना ज्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे ना तभी चीजें आपकी समझ में आएंगी। छत्तीस का डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन क्या बोला जा रहा है? मानसिक विकास को प्रभावित करने वाला कारक नहीं है। अब आपके मानसिक विकास को कौन प्रभावित नहीं करेगा? कौन नहीं करेगा? परिवार का वातावरण क्या आपके मानसिक विकास को प्रभावित नहीं करेगा? धार्मिक वातावरण प्रभावित नहीं करेगा? परिवार की सामाजिक स्थिति, परिवार की आर्थिक स्थिति। अब बता दो मेरे को, इन चारों में से ऐसा कौन सा वातावरण है जो मानसिक विकास को प्रभावित नहीं करेगा? क्या लग रहा है सही आंसर? जल्दी से कमेंट करके बताइए, ऐसा कौन सा इसमें से वातावरण है जो आपके मानसिक विकास को प्रभावित नहीं करेगा? मानसिक विकास बोल रहे हैं बे। देखो एक चीज समझना, जब भी ऐसा प्रश्न है ना, प्रभावित नहीं करेगा, इसका मतलब एकदम सिंपल सा होता है बच्चे, प्रभावित नहीं करेगा मतलब निगेटिव चीज की तरफ आपका ध्यान आकर्षित करना चाह रहा है, मतलब आपके दिमाग पर नकारात्मक प्रभाव नहीं पड़ेगा, किससे नहीं पड़ेगा। तो ध्यान रखेंगे, पारिवारिक वातावरण अगर कलेश वाला है तो आपका माइंड कभी शांत नहीं हो सकता। अगर धार्मिक वातावरण में आप बैठे हो तो आपके बुद्धि पर अच्छा प्रभाव पड़े ना पड़े, लेकिन नकारात्मक तो कभी प्रभाव नहीं पड़ेगा, है ना। और पारिवारिक सामाजिक स्थिति ये भी बहुत ज्यादा वैल्यू करती है, आर्थिक स्थिति तो बहुत ज्यादा ही करती है। मतलब सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। मानसिक विकास को कौन प्रभावित नहीं करता है? धार्मिक वातावरण। मैं बता दी ना, जब भी ऐसा प्रश्न आए आप समझ जाना कि नकारात्मकता की तरफ बात को ले जाना चाह रहा है कि ऐसा कौन सा वातावरण है जिसका आपके मानसिक रूप से निगेटिव इफेक्ट नहीं डालता है। बी आपका सही आंसर हो जाएगा ना, क्योंकि धार्मिक वातावरण कभी भी निगेटिव एनर्जी या निगेटिव वेव नहीं आएगा आपकी तरफ अगर आप धार्मिक वातावरण में बैठे हुए हैं तो। चीजें क्लियर हैं? चलिए आगे प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या बोल रहा है देखो, नैतिक तर्क का अवस्था सिद्धांत किसने स्पष्ट किया है? बढ़िया प्रश्न है, फिर से वही वाला बात, अगर नहीं पढ़े हो तो चले जाओगे बारह के भाव में, है ना। पढ़े हो तो अच्छी बात है, और खैर इसको मैं ट्रिक से याद करवाने की आपको कोशिश करती हूँ। नैतिक तर्क का अवस्था सिद्धांत किसने स्पष्ट किया है? तो नैतिक तर्क का जो सिद्धांत दिया है वो कोहलबर्ग ने दिया है, एरिक्सन ने दिया है, फ्रायड ने दिया है या पावलोव ने दिया है। क्वेश्चन नंबर 38 क्या बोल रहे हो बताओ। A very good very good super, A आपका सही आंसर हो जाएगा। ये कोहलबर्ग महोदय ही हैं भाई, जिन्होंने क्या कहा, जिन्होंने कहा कि अगर तुम नैतिकता के साथ नहीं रहोगे, अगर तुम नैतिकता के साथ नहीं रहोगे तो क्या होगा, तुम्हारे घर में कहल मच जाएगा। क्या मच जाएगा? कहल मच जाएगा। कहल मतलब जो छत्तीसगढ़ी में बोलते हैं कलहा, आ गया ना समझ में, कलहा। ये ट्रिक है इसका, ठीक है, ये ट्रिक है इसका, ये ऐसे ही याद रखना। प्रश्न में आया नैतिक तर्क का अवस्था, तो किसने कहा था कि नैतिकता के साथ अगर नहीं रहोगे तो क्या हो जाएगा, तुम्हारे घर में कलहा हो जाएगा। और कलहा को रिलेट कर देना कहल से, और कहल से याद आ जाएगा कोहलबर्ग, ठीक है। तो जैसे प्रश्न में आया नैतिक तर्क का अवस्था का सिद्धांत किसने दिया था, तो बोला क्या गया है कि अगर तुम नैतिकता के साथ नहीं रहोगे तो क्या होगा बच्चे, अगर तुम नैतिकता के साथ नहीं रहोगे तो तुम्हारे घर में कलहा हो जाएगा, और कलहा से याद रखेंगे कहल हो जाएगा। आ गया ना समझ में? और कहल से कोहलबर्ग। ट्रिक मजेदार था ना, आपके एग्जाम तक याद रहेगा मेरे को पता है, उसके बाद भूल जाओ तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। सिलेक्शन लेने के बाद आना मिलने मुझसे।
चलिए आगे बात करते हैं। अगला प्रश्न है वंशानुक्रम से संबंधित प्रयोग चूहों पर। बहुत बढ़िया प्रश्न है, जब कॉन्सेप्ट पढ़ा रही थी ना तो थ्री डी इमेज के माध्यम से ये चीज मैंने पढ़ाया था आप लोगों को। वंशानुक्रम से संबंधित प्रयोग चूहों पर किसने किया था? चूहे पर किसने प्रयोग किया था भाई? कार्ल पियर्सन ने किया था, मैकडुगल ने किया था, मेंडल ने कहा था, या फिर पावलोव ने किया था। वंशानुक्रम से संबंधित प्रयोग चूहों पर किसने प्रयोग किया था भाई? याद करो, याद करो, पिंजड़े पर, ठीक है, थ्री डी इमेज के माध्यम से आपको बताया गया है। चूहों पर किसने किया? कार्ल पियर्सन ने किया, मैकडुगल ने, मेंडल ने, या फिर पावलोव ने। क्वेश्चन नंबर 39, जल्दी से आंसर कीजिए। ममता, वेरी गुड बच्चे, बिल्कुल सही आंसर है तुम्हारा, मेंडल ने किया था। अब इसको कैसे याद रखेंगे? तो इसको याद रखने का एकदम सिंपल सा तरीका है कि वंशानुक्रम से संबंधित चूहों पर जो बंदा प्रयोग कर रहा है, तो चूहों पर जो बंदा प्रयोग कर रहा है वो कैसा होगा? वो मेंटल ही ना होगा। कैसा होगा? मेंटल ही ना होगा। तो मेंटल से याद रख लेना यार, मेंडल, ठीक है। तो वंशानुक्रम के लिए चूहों पर प्रयोग करने वाला बंदा कैसा होगा? मेंटल होगा। कैसा होगा? मेंटल होगा। और मेंटल से याद रख लो, मेंटल। देखो ट्रिक है यार, है ना, फनी ट्रिक है, आप लोग को याद करवाने के लिए बताया जा रहा है। बाकी मनोवैज्ञानिक थे, ठीक है, और हमेशा हम, हम उनकी रेस्पेक्ट करेंगे, पर ये सिर्फ एक ट्रिक है जो बच्चों को याद करवाने के लिए बताया जा रहा है, ठीक है। तो मेंटल से आप याद रख लेंगे मेंडल। चीजें क्लियर? आगे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 40 क्या बोला जा रहा है? देखो क्वेश्चन नंबर 40 में हम पहुंच चुके हैं। कौन सा ऊर्जावान मित्रवत बालक का लक्षण नहीं है? मतलब ऐसा बच्चा जो कि ऊर्जावान भी है, मित्रवत भी है, बहुत जल्दी फ्रेंड बना लेता है, उसके लक्षण कौन से नहीं है? बताओ। खुश मिजाज होता है वो बच्चा, सामाजिक होता है वो बच्चा, आसानी से चिढ़ने वाला होता है वो बच्चा, या ऊर्जा का उच्च स्तर। क्या लग रहा है? सही आंसर बताओ जल्दी से। ऊर्जावान और मित्रवाद बालक, उसके कौन से गुण नहीं होंगे? सी ना, ठीक, वेरी गुड, सभी इसका सही आंसर करोगे मेरे को पता है, क्योंकि ऐसा जो बच्चा है ना वो तो हंसमुख होता है जी, वो जल्दी से चिढ़ता थोड़ी है। चिड़चिड़े बच्चे लोग चिढ़ते हैं, पर ऐसा बच्चा नहीं चिढ़ता है। सी, सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 41 क्या बोल रहा है देखिए, किशोरावस्था प्रारंभ होती है। ये बढ़िया प्रश्न है, इसमें अभी तक आप लोगों को बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन होगा। बताओ मुझे, किशोरावस्था कब से प्रारंभ होती है? 10 वर्ष के बाद को हम किशोरावस्था कहते हैं क्या, या 16 वर्ष की आयु को हम किशोरावस्था कहते हैं, या 12 वर्ष की आयु से आपकी किशोरावस्था चालू होती है, या 18 वर्ष की आयु से चालू होता है? क्या लग रहा है सही आंसर? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सी आपका सही आंसर हो जाएगा। जो किशोरावस्था है वो हमारा 12 वर्ष से चालू हो जाता है। जो गर्म खून है ना तुम्हारा, वो 12 वर्ष के बाद ही देखने को मिलता है। तो सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। तो किशोरावस्था हम कौन से एज को कहते हैं? किशोरावस्था कहा जाता है आपके 12 वर्ष के आयु को। किसको कहा जाता है? 12 वर्ष के आयु को कहा जाता है, ठीक है। मतलब 12 वर्ष से चालू होता है आपका किशोरावस्था। चलिए <clears throat> ये देखो, यहाँ पर कुछ अवस्था मैंने मेंशन कर दिया है, बहुत लोगों को अभी तक कंफ्यूजन था इस वजह से। शैशवावस्था किससे किसको बोलते हैं? तो आपके जन्म से लेकर के छह वर्ष तक की जो अवस्था है इसको हम शैशवावस्था कहेंगे। उसके बाद छह से बारह वर्ष तक की जो अवस्था है यह बाल्यावस्था कहलाती है। याद रखेंगे, शैशवावस्था मतलब जन्म से छह साल तक का अवस्था, इस अवस्था तक आप शिशु कहलाओगे, एक बच्चा कहलाओगे। छह से बारह वर्ष तक आप पहुंच गए हैं तो यह बाल्यावस्था कहलाएगी। और बारह के बाद जो अवस्था है आपका, तो बारह के बाद से अट्ठारह वर्ष तक की जो अवस्था है ना, ये आपका किशोरावस्था कहलाता है। और 18 से ऊपर वाला जो अवस्था है इसको आप वयस्क अवस्था कहते हैं। मतलब ये मान करके चला जाता है कि 18 के बाद आप मैच्योर हो चुके हैं, हालांकि ये गलत है, लेकिन यहाँ पर ये चीजों को आपको याद रखना है। तो जीरो से छह वर्ष शिशु अवस्था कहलाएगा, छह से बारह तक आप बाल्यावस्था कहलाएंगे। हाँ जी, हाँ जी। लेकिन यहाँ पर मैं आप लोगों को कंफ्यूज नहीं कर रही हूँ बेटा कि पूर्व बाल्यावस्था, उत्तर बाल्यावस्था, ऐसा नहीं। जो प्रश्न में पूछा जाएगा ना वहां पर लेकर, ताकि आप कंफ्यूज ना हो, ठीक है। इसलिए सिर्फ चार अवस्था मैंने यहाँ पर आपको मेंशन किया है, तो आप याद रखेंगे जन्म से छह वर्ष तक का शैशवावस्था, छह से बारह बाल्यावस्था, बारह से अट्ठारह किशोरावस्था, और अट्ठारह के बाद आपकी मैच्योरिटी वाली अवस्था चालू हो जाती है। वोट देने जाते हो ना, हाँ तो बस वही है, तब आप वयस्क अवस्था में काउंट होने लगते हो, क्योंकि अब आप वोट देने जा रहे हो। आ गया ना समझ में अपने को? चलिए आगे बात करते हैं। तो ये चीजें क्लियर हो गई हैं, क्लियर कर लो, अभी तक नहीं हुआ है तो कब करोगे फिर। आगे बात, वर्णमाला की पहचान वर्ष की आयु में शुरू होती है। फिर से वही प्रश्न है आपके सामने जो कि मैंने एक बार ले लिया है। बोला जा रहा है वर्णमाला की पहचान कौन से वर्ष की आयु में बच्चे को चालू हो जाता है, बताइए। तो पांच वर्ष बताइए ना मैं, चाहे कलर पूछ दे, ठीक, सही आंसर है सभी का पांच। जहां कलर पूछ दे, जहां अक्षर ज्ञान पूछ दे, जहां वर्णमाला पूछ दे, कुछ भी पूछ दे, क्या हो जाएगा सही आंसर आपका? पांच वर्ष। क्या हो जाएगा? पांच वर्ष। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 43, विद्यार्थियों में सामाजिक विकास विकसित करने हेतु एक अध्यापक को क्या चाहिए? अगर आप एक अध्यापक हैं, आप इसीलिए तो पढ़ रहे हैं ना, आपको टीचर बनना है ना। जी नहीं, पांच साल ही होगा। इसका कारण मैंने आपको बताया था। कारण ये है कि पहले के जो लोग हैं वो अपने बच्चे को पांच साल की आयु में स्कूल भेजना चालू करते थे, है ना। तो जब आप पांच साल की आयु में बच्चे को स्कूल भेजना चालू कर रहे हैं तो क्या होगा, तो बच्चा वहीं से सीखना चालू करेगा ना। तो पहले जमाने के बातों को ध्यान में रखते हुए यह आंसर लिया गया है कि बच्चा वर्णमाला, अक्षर ज्ञान, कलर पहचान, ये सब करना कब से चालू करेगा? पांच साल से। लेकिन अगर हम अलग चीज लेंगे तब तो फिर हम तीन साल से ही लेंगे ना, ऐसे में कि तीन साल से ही बच्चा सीख जा रहा है, क्योंकि तीन साल की आयु में हम अपने बच्चे को स्कूल में डाल दे रहे हैं और नर्सरी से ही उनको कलर का ज्ञान होने लग जाता है, एबीसीडी सीखने लग जाते हैं, लेकिन हम उसको नहीं ले सकते हैं। तो इसलिए हमेशा पांच साल ही आपको आंसर में लेना है, यही आंसर लिया गया है। चीजें क्लियर हमारी? चलिए आगे बताइए, विद्यार्थियों में सामाजिक विकास विकसित करने हेतु एक अध्यापक को क्या चाहिए? कि विद्यार्थियों के व्यक्तिगत रुचि को, विद्यार्थियों के व्यक्तिगत रुचियों को जानना चाहिए, विद्यार्थियों के शारीरिक विकास को जानना चाहिए, विद्यार्थियों के सभी पक्ष को जानना चाहिए, या विद्यार्थी के कार्य निष्पादन को जानना चाहिए। मान लीजिए आप एक अध्यापक हैं और सामाजिक विकास विकसित करने हेतु विद्यार्थी में एक अध्यापक को क्या चीज की जानकारी होनी चाहिए या फिर उसको क्या जानना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 43 क्या लग रहा है? ठीक है, सभी बच्चे सही आंसर कर रहे हैं। और इधर वाले बच्चों का क्या हाल है? ठीक, सभी का सही आंसर है सी हमारा आ जाएगा, है ना। अगर आप किसी भी बच्चे को सामाजिक विकास विकसित करना चाहते हैं उसके मन में, तो आपको उसके सभी पक्ष को जानना पड़ेगा। सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 44 क्या बोल रहे हैं जी? देखिए, विद्यार्थियों की प्रशंसा की जानी चाहिए। कब करना चाहिए? विद्यार्थी की प्रशंसा कब करनी चाहिए? अकेले में करना चाहिए, अलग से करना चाहिए, उसको अलग से कोंटे में ले जाओ, उसके बाद उसकी प्रशंसा करोगे, या लोगों के बीच में आप उसकी प्रशंसा करो, या व्यक्तिगत रूप से आप उसकी प्रशंसा करो। सही आंसर क्या हो जाएगा? लोगों के बीच में। वेरी गुड, वेरी गुड, सभी बच्चों का सही आंसर आ रहा है, सी हमारा सही हो जाएगा। जब आप बच्चों का जो प्रशंसा है ना, जो उसकी तारीफ है, अगर आप सबके बीच में करते हो ना, तो बच्चों में एक अलग ही पॉजिटिव वेव जो है उनके शरीर के अंदर ट्रांसफर होती है। उसके मन में ये होता है ना कि यार मैडम ने क्या किया, सबके बीच में मेरी तारीफ कर दी, मतलब कल से मैं और बहुत अच्छे से परफॉर्म करूंगा, कल से मैं और बहुत अच्छे से पढ़ करके आऊंगा। समझ रहे हो? ये सारी चीजें बच्चों के अंदर आने लगती है। तो ध्यान रखना है हमेशा कि एक बच्चे का हमेशा जब आप तारीफ कर रहे हैं ना, तो लोगों के बीच में करें। और एक और चीज याद रखोगे, अगर बालक कुछ गलती कर रहा है और उस बच्चे को आपको डांटना है, जैसे भी तरीके से आप डांटो, तो हमेशा उसको एकांत में डांटना, अकेले में ले जाके डांटना। क्योंकि अगर आपका बच्चा 5 साल का भी हो गया है ना, अभी अभी स्कूल जाना चालू किया है, और अगर आप उसके फ्रेंड के बीच में उसको डांट दोगे, बहुत इंसल्ट फील होता है। जैसे आपको फील होता है ना आपके, अ, फ्रेंड्स के सामने अगर आपका कोई इंसल्ट कर दे, बहुत फील होता है ना, सेम फीलिंग बच्चे को भी होता है। इसलिए कभी भी उनके फ्रेंड के सामने बच्चे को नहीं डांटना चाहिए। ध्यान रखना है इस प्रश्न को, यह भी प्रश्न आपके दिमाग में होना चाहिए, है ना। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हमारा, किसने यह दावा किया कि सभी भाषाओं में होने वाले कुछ सार्वभौमिक गुण जन्मजात होते हैं? वो कौन से राइटर हैं, वो कौन से मनोवैज्ञानिक हैं जिन्होंने यह दावा किया है कि सभी भाषाओं में होने वाले कुछ सार्वभौमिक गुण जन्मजात होते हैं? किसने कहा था ये? तो बी एफ स्किनर ने कहा था, अल्बर्ट बंडूरा ने कहा है, नोम चॉम्स्की ने कहा है, या फिर ई सी टॉलमैन ने कहा है। क्वेश्चन नंबर 45 क्या लग रहा है? बहुत पढ़ रहे हो यार तुम लोग तो, मतलब एकदम मजेदार तरीके से सब सही सही आंसर कर रहे हो सबके सब। एक बार इस बार बनने का है क्या?
सबको शिक्षक भर्ती में पास हो जाना है मतलब, है ना? तुम लोग का आंसर तो एकदम गजब टाइप का आ रहा है। सी सही आंसर है, बिल्कुल सही आंसर है, मैक्सिमम बच्चों का सही आंसर है, मतलब एकदम दिल खुश हो जा रहा है तुम लोग का आंसर देख करके मेरे को, ठीक है, सही है, सी आपका सही आंसर हो जाएगा, वेरी गुड। तो किसने यह दावा किया कि सभी भाषाओं में होने वाले कुछ सार्वभौमिक गुण जन्मजात होते हैं? ये कहा था आपके नोम चॉम्स्की ने। क्या कहा था? नोम चॉम्स्की ने कहा था। वेरी गुड बच्चे, मेहनत कर रहे हो ना, बिल्कुल मेहनत कर रहे हो मतलब फल मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है ना। चलिए, इसीलिए तो अब डायरेक्ट ना मैं एमसीक्यू ला रही हूं आप लोग के लिए, ताकि आप अपने आप को टेस्ट कर सको, ठीक है, कि आपने कितना पढ़ा है एक्चुअली। तो ये जो कुछ दिन बचे हैं वहां पे आप लोग का एमसीक्यू ही करवाया जाएगा, ठीक है। देखिए, इस अवस्था को मिथ्या पक्वता का समय भी कहा जाता है। वह कौन सा अवस्था है जिसको मिथ्या पक्वता का समय भी कहा जाता है? कौन सा अवस्था को कहा जाता है बताओ? शैशवावस्था को कहा जाता है, बाल्यावस्था को कहा जाता है, किशोरावस्था को कहा जाता है, या प्रौढ़ अवस्था को कहा जाता है? कौन सा अवस्था है जिसको मिथ्या पक्वता का अवस्था कहा जाता है बताइए? मिथ्या पक्वता मतलब क्या होता है पहले तो ये समझ लो। मिथ्या मतलब झूठ बोलना। कौन सी अवस्था से आप झूठ बोलना चालू कर देते हैं, कौन सी अवस्था से आप झूठ बोलना सीख जाते हैं, ये बताना है आपको। तो कौन सी अवस्था है जिसको मिथ्या पक्वता की अवस्था कहते हैं? कंफ्यूज हो गए ना, बहुत लोग कंफ्यूज हो गए, पता है मेरे को। अच्छा, ये जो सेशन हमारा चल रहा है, है ना, पचास क्वेश्चन का सेशन है, जितने बच्चे मेरे साथ लाइव जुड़े हुए हैं, ईमानदारी से आप लोग को शेयर करना है अपने फ्रेंड्स के साथ, चाहे व्हाट्सअप स्टेटस में डालिए या पर्टिकुलर किसी ग्रुप में है तो उसमें आप शेयर कीजिए। मैक्सिमम बच्चों को मिलना चाहिए भाई, है ना, क्योंकि निःशुल्क क्लास है, सभी को इसका फायदा होना चाहिए, ठीक है। चलिए, तो क्या बताया जा रहा है, तो बाल्यावस्था हो जाएगा। लो तुम लोग का कंफ्यूजन मैं दूर कर देती हूँ। शैशवावस्था में तो नहीं, बाल्यावस्था में। कौन सा? बाल्यावस्था में, जब आप थोड़े से बड़े हो जाते हैं ना, छह साल के बाद से एक्चुअली, तो छह साल के बाद से अब आप थोड़ा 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 झूठ बोलना चालू करोगे बच्चे, थोड़ा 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 कुछ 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 ना कुछ कुछ, जैसे कि फ्रिज से निकाल करके मिठाई खा दिया तुमने। अब मैंने पूछा कि बेटा तुमने मिठाई खाया है, डर के मारे झूठ बोलेगा ना मम्मा मैंने तो नहीं खाया है, समझ रहे हो ना। तो झूठ बोलना बच्चा कब से सीखता है? तो झूठ बोलना बच्चा बाल्यावस्था से, मतलब छह साल के बाद से ही एक्चुअली झूठ बोलना सीखता है। आ गया समझ में? और उसके बाद फिर तो जन्मजात चलती है ये क्रिया, कौन सी? झूठ बोलने वाली, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। शैशवावस्था की विशेषता नहीं है। कौन सी अवस्था है जो शैशवावस्था की विशेषता नहीं है बताइए? शैशवावस्था की विशेषता नहीं है शारीरिक विकास की तीव्रता, दूसरों पर निर्भरता, नैतिकता का होना, मानसिक विकास में तीव्रता। तो इसमें से शैशवावस्था की विशेषता कौन सी नहीं है बताइए? एक बच्चे में क्या नहीं होगा, सोच करके बताओ खुद ही।
तो एक बच्चे में हम कभी भी उम्मीद नहीं कर सकते नैतिकता का होना, वो एकदम सिंसियर नहीं हो सकता है यार, ठीक है, क्योंकि वो तो अभी बच्चा है ना। तो नैतिकता का जो गुण है वो एक शिशु अवस्था के बच्चे में हम नहीं ढूंढ सकते हैं, हम उससे उम्मीद नहीं कर सकते हैं। तो सी हमारा सही हो जाएगा। शारीरिक विकास बहुत अधिक तीव्र होता है जब आप शिशु अवस्था में होते हैं। इवन मैं बोल सकती हूँ कि आपका जो शरीर है ना वो सबसे ज्यादा विकास शिशु अवस्था में ही करता है। मानसिक विकास में भी तीव्रता होती है, दूसरों पर निर्भरता तो बहुत ज्यादा होता है। नैतिकता यह गुण जो है शिशु अवस्था के बच्चे में नहीं पाया जाता है। चलिए आगे प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 48 क्या बोल रहा है? बाल मनोविज्ञान का सिद्धांत प्रारंभ के 4-5 वर्षों के अनुभव पर आधारित होता है। अब ये प्रश्न क्या बोल रहा है, क्या प्रश्न आप लोग को समझ आया? बोल रहा है कि बाल मनोविज्ञान का ब्लैंक सिद्धांत प्रारंभ के 4-5 वर्षों के अनुभव पर आधारित होता है। ये प्रश्न थोड़ा हटके है और मजेदार है। ऑप्शन है आपका मनोविश्लेषणात्मक, बाल मनोविज्ञान का जो मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत है यह प्रारंभ के 4-5 वर्ष के अनुभव पर आधारित होता है, व्यवहारात्मक आ जाएगा, क्रांतिक अवस्था समूह आ जाएगा, या फिर संज्ञानात्मक आ जाएगा। क्या हो जाएगा सही आंसर? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बच्चे ए। ए क्यों होगा समझ आया आपको? क्योंकि बाल मनोविज्ञान का जो मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत है ना, यह प्रारंभ के 4-5 वर्ष के अनुभव पर, आप अगर 4-5 साल तक अनुभव कर चुके हैं तभी आप विश्लेषण कर सकते हैं। शुरू शुरू हम, अ, छत्तीसगढ़ी में एक शब्द का हम प्रयोग करते हैं ना, नवरिया नवरिया, नवरिया नवरिया को नहीं पता होता है कि क्या चीजें सही है क्या चीजें गलत है, और जब आपको सही गलत नहीं पता होगा आप विश्लेषण कैसे करेंगे? तो विश्लेषण करने के लिए कम से कम 4 से 5 साल का अनुभव आपको होना ही चाहिए। आगे क्या समझ में? तो सही आंसर हमारा हो जाएगा ए, मनोविश्लेषणात्मक। चीजें क्लियर हमारी? चलिए वेरी गुड, आगे प्रश्न करते हैं। क्वेश्चन नंबर 49, सेकंड लास्ट प्रश्न हमारा, a biographical sketch of infant ये किसने लिखी है? ऐसा प्रश्न भी आपको देखने के लिए मिलेगा, याद करना पड़ेगा क्या बोला जा रहा है। A biographical sketch of infant ये किसने लिखा है बताइए? प्रियर ने लिखा है, सीन ने लिखा है, डार्विन ने लिखा है, या फिर स्टर्न ने लिखा है? किसने लिखा है जी बताइए? वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जबरदस्त। सी आपका सही आंसर हो जाएगा। डार्विन ने लिखा है ना, क्या लिखा है डार्विन ने? तो स्केच ऑफ इन्फेंट लिखा है, स्केच ऑफ इन्फेंट लिखा है। क्या लिखा है? स्केच ऑफ इन्फेंट। याद रखेंगे आप, बायोग्राफिकल स्केच ऑफ इन्फेंट ये किसने लिखा है? डार्विन ने लिखा है। अब इसको मैं ट्रिक से आपको याद करवाती हूँ। ट्रिक से कैसे याद करोगे मैं बताई ना, जो ट्रिक्स होंगी मेरी फनी होंगी, बिल्कुल रिलेट करे ना करे, पर एग्जाम के टाइम में आपकी हेल्प जरूर करेगी। जिन बच्चों को पता है वो तो सीधा आंसर कर लोगे, जिनको नहीं पता है वो आप इस ट्रिक से याद करना। डार्विन और यहाँ पर रिलेट कर दो स्केच से। एक बच्चे को बोला गया स्केच बनाने के लिए, चित्र बनाने के लिए, तो बच्चा कैसे स्केच बनाया? डरावना स्केच बनाया। कैसा स्केच बनाया? डरावना स्केच बनाया। अब जब आप प्रश्न में देखेंगे, अब biographical sketch of infant, स्केच शब्द दिखेगा तो आपके माइंड में तुरंत क्लिक होगा कि मैडम ने क्या बताया था, स्केच मतलब कैसा स्केच बनाया था बच्चे ने, डरावना स्केच बनाया था। और डरावना से सीधा आपको डार्विन दिख जाएगा ऑप्शन में और आप सही करके आ जाएंगे। विश्वास कीजिए एग्जाम के टाइम पर हंड्रेड परसेंट आपका हेल्प करेगा ये, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पचास और सबसे लास्ट प्रश्न हमारा, मानकीकृत परीक्षण का अर्थ क्या होता है बताइए। विश्वसनीयता होता है, वैधता होता है, मानक होता है या उपरोक्त सभी होगा। तो मानकीकृत प्रशिक्षण, परीक्षण, सॉरी, परीक्षण का मतलब क्या होता है बच्चे? परीक्षण का मतलब आप क्या समझते हो ये बताओ। हम परीक्षण कब करते हैं? हम परीक्षण इसलिए करते हैं ताकि परीक्षण के बाद वो रिजल्ट जो आए ना उससे हमको विश्वास हो जाए कि हाँ हमने जो प्रैक्टिकल किया है वो बिल्कुल सही है, ठीक है। क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही है, इसीलिए ए हमारा सही हो जाएगा। बात को तुम समझ रहे हो मैं जो बोलना चाह रही हूं? इसका मतलब यह है कि मानकीकृत परीक्षण का अर्थ होता है विश्वसनीयता। हम किसी भी चीज का जांच क्यों करते हैं, हम किसी भी चीज का परीक्षण क्यों करते हैं? ताकि हम खुद पे सेटिस्फाई हो जाएं, ताकि हमको खुद पर विश्वास हो जाए कि हमने जो काम किया है वो बिल्कुल सही है। तो विश्वास के लिए ही परीक्षण किया जाता है। चीजें क्या क्लियर हो गई? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ए, मानकीकृत परीक्षण का अर्थ होता है विश्वसनीयता। ए आपका सही आंसर होगा। एक बार आप चेक कर लेंगे जिनको जिनको सी लग रहा है, ठीक है। बाकी आंसर में ए ही लिया गया है, एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है। मैं फिर से आपको बता दूं, विश्वसनीयता, मानकीकृत परीक्षण, तो इसलिए मैंने इसको डिफाइन भी कर दिया। परीक्षण का मतलब, परीक्षण हम क्यों करते हैं? विश्वास के लिए करते हैं। तो यहीं से याद रख लेना, मानकीकृत परीक्षण विश्वसनीयता की बात कर रहा है। चीजें क्लियर हो गई क्या? हाँ जी बिल्कुल। एमसीक्यू अब तो एकदम बैक टू बैक एमसीक्यू आएगा आप लोगों के लिए जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाएगा, और ऐसे ही बेहतरीन क्वेश्चन का कलेक्शन रहेगा। इसके जस्ट बाद कंप्यूटर की क्लास स्टार्ट कर रही हूं, बच्चे ज्वाइन करिए ज्यादा से ज्यादा, क्योंकि वहां पर बिल्कुल बेसिक से मैं पढ़ाना चालू कर रही हूं, मतलब सामान्य परिचय होगा, पर सामान्य परिचय से कितने प्रश्न आपके बन सकते हैं, ठीक है, वो क्वेश्चन आपके लिए लाया जा रहा है। अब आपके लिए सोच रही हूं मैं इंग्लिश पेडोलॉजी भी ले आऊं, तो देखते हैं क्या है, लेकिन फिलहाल इसके बाद कंप्यूटर की क्लास है, जरूर से आप ज्वाइन कीजिए, अपने आप को टेस्ट कीजिए, आप कितना जानते हैं कितना नहीं जानते हैं। और फिर से वही बात, लाइक कर देंगे सभी बच्चे, कमेंट करके बताएंगे वीडियो कैसा रहा, और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करना है ईमानदारी के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, thank you.